नमस्कार, मैं हूं दिबांजलि मोइत्रा। फिलिस्तीनी और इजरायल में घमासान मचा हुआ है। फिलिस्तीनी के गाजा पट्टी से हमास इजरायल पर दनादन मिसाइल दागे जा रहे हैं, जिसे इजरायल का air defence system Iron Dome हवा में ही मार गिरा रहा। फिलिस्तीन इजरायल के बीच विवाद क्या है? आयरन डोम क्या है? हमास क्या है जो इजरायल पर लगातार हमला कर रहा है? अगर आपके मन में ये सारे सवाल हैं तो हमारे चैनल पर इन सारे सवालों से जुड़े जवाब का वीडियो मौजूद है, जिसे आप देख सकते हैं। आज हम आपको गाजा पट्टी के बारे में बताएंगे। गाजा पट्टी को समझने के लिए आप सबसे पहले ये मैप देखिए। ये 1917 के फिलिस्तीन का मैप है। इसके बाद जब जब फिलिस्तीनी और इजरायल के बीच लड़ाई हुई, फिलिस्तीन को अपनी जमीन इजरायल के हाथों गंवानी पड़ी। अब का इजरायल और फिलिस्तीन इस तरह से दिखता है। इसमें जो हरा वाला हिस्सा है वो फिलिस्तीन है, जबकि सफेद वाला हिस्सा इजरायल है। फिलिस्तीन के इस हिस्से को वेस्ट बैंक कहा जाता है, जबकि मेडिटेरेनियन सी के पास वाले इस हिस्से को गाजा कहते हैं। गाजा पट्टी का एक फिलिस्तीनी क्षेत्र है। ये मिस्र और इजरायल के भूमध्य सागरीय तट पर स्थित है, यानी इसके एक ओर भूमध्य सागर है तो वहीं दूसरी ओर इजरायल, और एक हिस्सा मिस्र को भी छूता है। अगर गाजा पट्टी के क्षेत्रफल की बात करें तो ये सिर्फ 40 किलोमीटर लंबी और 10 किलोमीटर चौड़ी पट्टी। इसका कुल क्षेत्र 235 वर्ग किलोमीटर। गाजा पट्टी फिलिस्तीनी, अरबी और बहुसंख्यक मुस्लिम बहुल इलाका है। गाजा पट्टी की आबादी करीब 20 लाख है और यहाँ पर इजरायल विरोधी संगठन हमास का शासन है। इजरायल इस संगठन को आतंकी संगठन मानता है। 14 मई 1948 में जब संयुक्त राष्ट्र बेलफोर डिक्लेरेशन के तहत फिलिस्तीन को यहूदी और अरब राज्य में बांट दिया गया था, जिसके बाद से फिलिस्तीन और इजरायल के बीच संघर्ष जारी। गाजा पट्टी का इतिहास भी 1948 में इजरायल के बनने के साथ ही शुरू होता है। 1948 में इजरायल के निर्माण के बाद यहां बसे अरबों के लिए आर्मिस्टाइस रेखा बनाई गई, जिसके तहत गाजा पट्टी में अरब मुस्लिमों को रहना तय किया गया और ये तय किया गया कि यहूदी इजरायल में रहेंगे। 1948 से लेकर 1967 तक इस पर मिस्र का अधिकार था, लेकिन 1967 में 6 दिन की लड़ाई के बाद इजरायल ने अरब देशों को हरा दिया। गाजा पट्टी पर इजरायल का कब्जा हो गया, जो 25 सालों तक चला। 1987 के दिसंबर में गाजा के फिलिस्तीनियों के बीच दंगों और हिंसक झड़प ने एक विद्रोह का रूप ले लिया। हालांकि पट्टी की दक्षिणी सीमा पर मिस्र का ही कब्जा बरकरार रहा।
साल 1994 में इजरायल ने फिलिस्तीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी PLO द्वारा साइन ओस्लो समझौते की शर्तों के तहत फिलिस्तीनी अथॉरिटी को गाजा पट्टी में सरकारी प्राधिकरण का चरणबद्ध तरीके से ट्रांसफर शुरू किया। साल 2000 की शुरुआत में फिलिस्तीनी अथॉरिटी और इजरायल के बीच बातचीत नाकाम होने से हिंसा अपने चरम पर पहुंच गई, जिसे खत्म करने के लिए इजरायल के तत्कालीन प्रधानमंत्री एरियल शेरॉन ने एक योजना की घोषणा की। इस योजना के तहत गाजा पट्टी से इजरायल सैनिकों को वापस हटाने और स्थानीय निवासियों को बसाने का प्रस्ताव था। साल 2005 में इसका नियंत्रण PLA को दिया गया, लेकिन इजरायल ने गश्त जारी रखी। गाजा पट्टी पर जून 2007 के बाद से हमास का शासन है, जबकि फिलिस्तीन राजनीतिक समूह की पार्टी फतेह की अगुवाई वाली आपातकालीन कैबिनेट का शासन वेस्ट बैंक पर। फिलिस्तीनी अथॉरिटी अध्यक्ष महमूद अब्बास ने कहा कि गाजा हमास के नियंत्रण में रहेगा। फिलिस्तीन में 2006 में संसदीय चुनाव हुए थे, इसमें हमास विजयी रहा था। अपेक्षाकृत उदार दल फतेह दूसरे स्थान पर आया। दोनों दलों ने मिलकर सरकार बनाई, लेकिन फिर जून 2007 में हमास ने गाजा पट्टी पर अकेले कब्जा कर लिया। इसके बाद से आज तक गाजा पट्टी पर हमास का कब्जा बरकरार है। फतेह शासित फलस्तीन का अधिकार केवल वेस्ट बैंक तक है, लेकिन इसके बाद से इजरायल ने इस इलाके का border seal कर दिया, बल्कि कई प्रतिबंध भी लगाता रहा।
And once again, we express living this while the world suffers from terrible COVID-19.
गाजा दुनिया भर में सबसे घनी आबादी वाला देश है। यहाँ प्रति वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में 4,505 लोग रहते हैं। एक अनुमान के मुताबिक 2020 तक यहाँ प्रति वर्ग किलोमीटर 5,835 लोग रहने लगे। 2020 तक इसकी आबादी 21 लाख के करीब हो गई। आबादी में 53% से ज्यादा लोग युवा हैं। गाजा की 21% आबादी बहुत गरीब है और ये लोग हर दिन $18 से कम पर गुजारा करने पर मजबूर है। यहाँ बेरोजगारी दर 40.8%, युवाओं में बेरोजगारी दर 50% से भी ज्यादा है। यहाँ की सरकार के पास इतना पैसा नहीं कि वे अपने 50,000 कर्मचारियों को वक्त से सैलरी दे पाए। गाजा के सामने सिर्फ यही समस्या नहीं, यहाँ पर इलाज और दवा की भी भारी किल्लत है। 20% लोग इलाज के लिए और 25% लोग दवाओं के लिए मिस्र जाते रहे थे, लेकिन मिस्र ने भी अपनी सीमा बंद कर दी। लेकिन इन लोगों को इजरायल में जाने की इजाजत है। न सिर्फ दवा और इलाज बल्कि अनाज के लिए भी गाजा की 80% आबादी दूसरों पर निर्भर है। यहाँ गरीबी का आलम यह है कि लोगों के पास अनाज खरीदने तक के लिए पैसे नहीं। असल में इजरायल की ओर से घोषित संघर्ष क्षेत्र में खेती पर रोक से गाजा का अनाज उत्पादन 75,000 टन कम हो गया। इतना ही नहीं, इजरायल ने फिलिस्तीनियों पर समुद्री क्षेत्र में मछली मारने पर भी प्रतिबंध लगा दिया, जिससे गाजा के लोगों की मुश्किलें बढ़ गई। गाजा का इलाका भारी बिजली और पानी संकट से जूझ रहा है। इसके बावजूद हमास इजरायल जैसे ताकतवर देश से टक्कर लेने से बाज नहीं आ रहा।
हमास इस बात से अच्छी तरह वाकिफ है कि इजरायल पर हमले का उसे बुरा खामियाजा भुगतना पड़ता है, लेकिन फिर भी वो इजरायल से दो दो हाथ करने से घबराता नहीं। इजरायल ने गाजा पर कई कड़े प्रतिबंध लगा दिए, सीमाएं सील कर रखी हैं, लेकिन इसके बावजूद भी हमास इजरायल पर लगातार रॉकेट दागता रहता है।